नमस्कार दोस्तों, मैं आयुष आपका electrical dost. आज का ये video उन सभी लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है जो कि PLC, SCADA, VFD या फिर HMI सीखना चाहते हैं। मतलब कि जो इलेक्ट्रिकल में ऑटोमेशन होता है उस ऑटोमेशन को सीखना चाहते हैं। दोस्तों सिर्फ इस एक video के अंदर आपको कई सारी बातें क्लियर होने वाली है, जैसे कि इलेक्ट्रिकल ऑटोमेशन सीखने के लिए बेस्ट तरीका क्या है, कैसे PLC और SCADA जैसी बेसिक सी चीज, सिंपल सी चीज को सिखाने के लिए मार्केट में आपसे बीस बीस पच्चीस पच्चीस हजार रुपए लोग लेकर फ्रॉड भी करते हैं। इसके अलावा और भी कई तरीके से फ्रॉड होते हैं जो आपको इस video के अंदर पूरे मैं बताने वाला हूं। लेकिन उससे पहले एक मिनट मैं आपको खुद के बारे में बताऊं तो मेरा नाम आयुष शर्मा है। मैं पिछले छह सालों से electrical dost यूट्यूब चैनल पर आपके साथ में मेरा इलेक्ट्रिकल एक्सपीरियंस नॉलेज शेयर करता आ रहा हूं। इसके अलावा मेरी इलेक्ट्रिकल जर्नी के बारे में बात करें तो मैं पिछले नौ सालों से इलेक्ट्रिकल फील्ड से जुड़ा हुआ हूं। इस नौ सालों की जर्नी के अंदर मैंने इलेक्ट्रिकल हेल्पर से एक Electrical Engineer के पद तक भी काम किया है और अभी के समय मैं और मेरी टीम मिलकर आपके साथ में हमारा इलेक्ट्रिकल का पास्ट एक्सपीरियंस शेयर करते हैं। इसके अलावा हमारी टीम का जयपुर में कई सारी कंपनियों के साथ में टाई अप है। उन कंपनी के अंदर कभी भी कोई क्रिटिकल फॉल्ट आ जाता है इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड तो उस केस में वहां के इंजीनियर सुपरवाइजर हमसे कांटेक्ट करते हैं उनके फॉल्ट को ट्रबल शूट कराने के लिए, और यह काम हम पिछले तीन सालों से काफी अच्छे से निभा भी रहे हैं। तो दोस्तों यह सब चीजें मैंने आपको अपने और अपनी टीम के बारे में बताया है। अब हम मिलकर वापस हमारे टॉपिक पे आते हैं जहां पर हम समझते हैं कि कैसे आखिरकार ये PLC, SCADA या इलेक्ट्रिकल ऑटोमेशन कैसे सीखा जा सकता है। तो दोस्तों सबसे पहली चीज आप इस बात का ध्यान रखिए कि जो ये PLC और SCADA होता है इसको सीखना कोई काफी डिफिकल्ट नहीं है। इसके लिए आपको कहीं पे भी जाके बीस बीस पच्चीस पच्चीस हजार रुपए पे नहीं करने हैं। जो भी वो बीस बीस पच्चीस पच्चीस हजार रुपए मांग रहे हैं वो आपके साथ में पूरी तरीके से फ्रॉड कर रहे हैं। क्यों फ्रॉड कर रहे हैं तो मैं आपको बताना चाहता हूँ। कई सारे जो इंस्टीट्यूट है जहाँ पे आपको ट्रेनिंग दी जाती है PLC SCADA की, उनका जनरली ऑडियंस को बुलाने का जो मेन मोटो होता है वो इस तरीके से मार्केटिंग करते हैं कि आप हमारे पास में आइए, हमसे सीखिए और हम आपको हंड्रेड परसेंट जॉब गारंटी देते हैं। वो इस तरीके से पर्सन को अट्रैक्ट करते हैं अपनी तरफ कि आपको हंड्रेड परसेंट जॉब मिलेगी, आप हमारे पास में आके सीखिए। दोस्तों यहाँ पर एक बात का ध्यान रखिए, यहाँ पर एक ग्लिच वो रखते हैं, वो ये नहीं बताते कि आपको कितनी सैलरी की जॉब मिलेगी। और इसी चीज को जानने के लिए मैंने कई सारे स्टूडेंट से कॉन्टेक्ट किया, डायरेक्ट फोन पे भी बात की है, क्योंकि कई सारे स्टूडेंट जो मेरे से साथ में जुड़े हुए हैं वो ऑलरेडी वहां से ट्रेनिंग ले चुके हैं। और जब मैंने उनसे बात करी तो उन्होंने मुझे बताया कि पहली बात तो ये झूठ बोलते हैं कि सभी को जॉब मिलती है, और अगर जॉब मिलती भी है तो वो काफी कम सैलरी की उनके तरफ से प्रोवाइड की जाती है। उनके द्वारा जो बोला जाता है वो बोला जाता है कि आपको बारह हजार से चौदह हजार सीटीसी पे आपको जॉब दिला दी जाएगी। अब एक बात ध्यान रखिए, उनकी जो जॉब लोकेशन होती है वो होती है दिल्ली, गुड़गांव, नोएडा जैसी मेट्रो सिटी के अंदर, और सैलरी की जो वो बात करते हैं वो आपके सामने करते हैं सीटीसी, मतलब कॉस्ट टू कंपनी, मतलब आपका जो भी पीएफ, ईएसआई, बोनस, जो भी सब चीजें आपको कंपनी की तरफ से मिलती है वो सब इस चौदह हजार के अंदर ही है। तो यहाँ पर जो इन हैंड लोगों को जो सैलरी मिलती है वो मुश्किल से आती है नौ से दस हजार रुपए। अब आप खुद सोचिए कि दिल्ली, नोएडा जैसी बड़ी सिटी के अंदर आपको नौ दस हजार रुपए महीने आपकी जेब में आते हैं, तो क्या यह आपके लिए एक अचीवमेंट है?
तो इस बात का हमेशा ध्यान रखिए, जो भी इस तरीके से आपके साथ में फ्रॉड कर रहे हैं उस फ्रॉड से बिल्कुल बच के रहिए। उनको ये बात पता चल गई कि लोगों की रिक्वायरमेंट है PLC SCADA सीखने का, क्योंकि PLC और SCADA आने वाले समय में सभी इंडस्ट्रीज को फॉलो करने वाली है। अभी भी मैक्सिमम इंडस्ट्री PLC को फॉलो करना स्टार्ट कर चुकी है और यही सोचकर PLC SCADA के नाम पे वो अपना बिजनेस रन कर रहे हैं, जहां पर उनका मेन मोटो है आपसे पैसे लूटना। तो यह तो मैंने आपको एक रियलिटी बताई है जो कि अभी के समय मेरे को यूट्यूब पे काफी देखने को मिल रही है। अब नेक्स्ट बात करते हैं कि आखिरकार क्या PLC SCADA सीखना इतना मुश्किल होता है कि इसके लिए बीस बीस पच्चीस पच्चीस हजार रुपए दिए जाए? तो दोस्तों बिल्कुल भी नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बात बता दूं कि इन सभी चीजों को सीखना काफी ज्यादा आसान है। बस रियलिटी यह है कि कई सारे जो लोग हैं वो आपको PLC तो सिखाते हैं डायरेक्ट, लेकिन PLC सिखाने से पहले आपसे यही नहीं पूछते कि आपको क्या इलेक्ट्रिकल बेसिक आता है, जो कि एक सबसे पहली स्टेप है कि आपको इलेक्ट्रिकल बेसिक आना चाहिए। तो इसी तरीके कई सारी चीज़ें हैं। इसके अलावा मैंने और भी देखा है, कई सारे लोगों से मैंने ब्रोशर मंगाया है कि वहाँ पे आप PLC में क्या क्या स्टूडेंट को सिखाते हो, तो उनकी तरफ से कोई भी ब्रोशर नहीं आता है। उनकी तरफ से बस चार चीज़ लिखी रहती है कि PLC की वायरिंग सिखाएंगे, PLC का इंट्रोडक्शन सिखाएंगे, PLC की प्रोग्रामिंग सिखाएंगे। अब प्रोग्रामिंग के अंदर आप क्या क्या चीज़ें सिखाओगे, पहले क्या सिखाओगे, बाद में क्या सिखाओगे, क्या एनालॉग इनपुट आउटपुट सिखाओगे, इसके अलावा डेटा हैंडलिंग इंस्ट्रक्शन कब सिखाओगे, क्या वो आप पहले सिखाओगे बाद में सिखाओगे, ये सभी चीजें किस तरीके से वो मैनेज कर रहे हैं, ये सब चीजें आपके साथ में बिल्कुल शेयर नहीं करते हैं। ये ऐसा क्यों नहीं करते आपके साथ में शेयर? तो इसके पीछे रीजन ये है कि PLC के अंदर कई सारे ऐसे इंस्ट्रक्शन होते हैं जो होते सिंपल है, लेकिन उसको सिखाने में थोड़ा सा ज्यादा समय देना पड़ता है। तो वह समय अपना बचाने के लिए वो उस इंस्ट्रक्शन के बारे में आपसे कभी जीवन में बात ही नहीं करते और आपको कभी उन्होंने उस बारे में बताया ही नहीं तो आपको कभी उस बारे में पता नहीं चलता। तो इस तरीके से आपके साथ में कई सारे फ्रॉड होते हैं। तो सबसे पहली आप बात ध्यान रखिए कि इन सब चीजों को सीखना काफी ज्यादा आसान है, लेकिन मैटर ये करता है कि आप चीजें स्टेप बाय स्टेप चल रहे हैं नहीं चल रहे। अगर आपने एक सीढ़ी को बीच में मिस किया तो आप अगली सीढ़ी पर जा रहे हैं तो आप वहां पे बिगड़ जाएंगे और उसके आगे वाली सीढ़ी को आप बिल्कुल पकड़ ही नहीं पाएंगे। तो दोस्तों यह तो मैंने आपको अभी के समय की होने वाली रियलिटी जो लोगों के साथ में धोखा हो रहा है उसके बारे में बातें बताई। अब मैं आपके साथ में यह शेयर करना चाहता हूँ कि अगर आप पर्सनली मुझसे PLC, SCADA, VFD, HMI मतलब पूरा इलेक्ट्रिकल ऑटोमेशन सीखना चाहते हैं तो मैं आपकी यहाँ पर किस तरीके से मदद कर सकता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहली बात यहाँ पे ध्यान रखिए, यहाँ पर आपको कोई भी बीस बीस पच्चीस पच्चीस हजार रुपए पे करने की जरूरत नहीं है। हम आपको ऑनलाइन भी ट्रेनिंग देते हैं और ऑफलाइन भी ट्रेनिंग देते हैं। अगर आप कहीं पर जॉब कर रहे हैं तो उस केस में आप हमसे ऑनलाइन लाइव भी ट्रेनिंग ले सकते हैं। लाइव ट्रेनिंग के अंदर आप आपके मोबाइल में या फिर आपके लैपटॉप पीसी में पूरी लाइव ट्रेनिंग को देख सकते हैं, जहां पर आपके कोई भी डाउट है तो आप इमीडिएटली वहीं पर ही लाइव ट्रेनिंग में पूछ सकते हैं। और हमारी जो लाइव ऑनलाइन ट्रेनिंग होती है इसके अंदर आपको पूरा का पूरा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस देने की कोशिश की जाती है। यहाँ पर एक एक चीज जो भी आपको सिखाई जा रही है, पढ़ाई जा रही है, उसके बारे में पूरा प्रैक्टिकल दिखाया भी जाता है। मतलब कि अगर आपको कभी PLC के आउटपुट कार्ड की अगर वायरिंग सिखाई जा रही है तो उस केस में आपको प्रैक्टिकली आउटपुट कार्ड दिखाया जाएगा, उसकी वायरिंग करके दिखाया जाएगा। तो इससे बेनिफिट ये होता है कि आप लाइव या फिर ऑनलाइन पढ़कर भी ऑफलाइन के तरीके से चीजें समझ पाते हो। और इसके अलावा एक और चीज जो कि मैंने आपको बोली थी कि जब भी आप लोगों से बात करते हो कि वो आपको क्या-क्या पढ़ाएंगे PLC के बारे में, SCADA के बारे में, तो वो आपके साथ में कोई डिटेल शेयर नहीं करते, कोई भी तरीके से ब्रोशर शेयर नहीं करते। लेकिन जब आप हमसे ट्रेनिंग की बात करते हैं तो उस केस में आपको हर एक चीज डिटेल में पहले से ही बताई जाती है कि आपको हम क्या-क्या चीज सिखाएंगे।
उदाहरण के तौर पर अगर आप हमसे PLC के लिए कॉन्टैक्ट करते हैं तो आपको सबसे पहले दिखाया जाएगा कि आपका PLC का जो कोर्स है वो थर्टी डेज का रहने वाला है। थर्टी डेज के अंदर आप क्या क्या चीज़ सीखने वाले हो, किस तरीके से सीखने वाले हो, तो आप देखोगे डे वन में आपको सीखने को मिलेगा इंट्रोडक्शन ऑफ PLC. अब इंट्रोडक्शन ऑफ PLC तो टाइटल है, लेकिन इसके अंदर आप क्या सीखेंगे तो यहाँ पे साफ लिखा रहेगा थ्योरी में आपको सीखने को मिलेगा about PLC, type of PLC. वहीं प्रैक्टिकल में आप जाएंगे तो फर्स्ट डे आप प्रैक्टिकल में सीखेंगे PLC पैनल का ओवरव्यू, मतलब PLC पैनल दिखता कैसे है, उसके अंदर क्या क्या चीजें लगी रहती है, वो सब चीज आपको दिखाई जाएगी। यह तो मैंने आपको अभी डे वन के बारे में बताया। इसी तरीके से हर डे का यहाँ पे मेंशन है। जैसे उदाहरण के तौर पर अगर हम डे टेन की बात करें कि दसवें दिन आप क्या सीखेंगे इस ट्रेनिंग में, तो आपको सीखने को मिलेगा टाइमर इन PLC, मतलब PLC के अंदर टाइमर क्या होता है, इसके अंदर आप थ्योरेटिकल क्या क्या चीज सीखने वाले हो, तो explain about all type of timer and difference, मतलब कि जो भी टाइमर होता है जैसे कि TON timer, TOF timer, RTO timer, आखिरकार ये टाइमर कितने टाइप्स के होते हैं, इनमें क्या क्या डिफरेंस है, कौन सा टाइमर कब लगाया जाता है, इस चीज के बारे में पूरा आपका कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे। नेक्स्ट आपका प्रैक्टिकल रहेगा प्रोग्रामिंग आपको करना सिखाएंगे कि टाइमर का यूज करके आप कैसे प्रोग्राम कर सकते हो, टाइमर बिट का यूज करके कैसे प्रोग्राम कर सकते हो। इसी तरीके से आप नेक्स्ट आके कहीं पे भी देख सकते हैं, जैसे डे ट्वेंटी टू में देखोगे तो यहाँ पर आपको डेटा हैंडलिंग इंस्ट्रक्शन के बारे में बताया जाएगा। प्रैक्टिकल में आप देखोगे तो यहाँ पर आपको works on all type of data handling instruction in programming, मतलब कि डेटा हैंडलिंग इंस्ट्रक्शन जो भी होते हैं उनका PLC में किस तरीके से प्रोग्रामिंग में यूज किया जाता है वो प्रैक्टिकल तरीके से सिखाने की कोशिश की जाएगी। तो इस तरीके से हर एक चीज स्टेप बाय स्टेप आपके सामने पहले से ही क्लियर है, आपके अंदर कोई भी डाउट नहीं है या फिर आपको इस बात का भी डर नहीं है कि आपके कुछ पॉइंट जो है वो छूट जाएंगे, तो वो आप बिल्कुल निश्चिंत हो जाइए। मेरा जो मेनली उद्देश्य है वो आपको PLC सिखाना है, ना कि आपसे इस तरीके से बड़ा बड़ा बिजनेस करके अपने जेब में पैसा कमाना। और दोस्तों ध्यान रखिए, PLC SCADA सीखना काफी ज्यादा आसान होता है, बस आपको कंसिस्टेंसी देनी होती है, थोड़ा समय देना होता है, पेशेंटली आपको चीजें सीखनी होती है। और हमारा जो ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम है यहाँ पर आपको बिल्कुल किसी भी तरह की चिंता लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर आप हमसे जुड़ते हो तो आप लाइव हमसे कभी भी सवाल कर सकते हो। इसके अलावा जो भी हमसे स्टार्टिंग मेंबर जुड़ते हैं उनके लिए एक प्रीमियम व्हाट्सएप ग्रुप भी बनाया जा रहा है। उस व्हाट्सएप ग्रुप में आपको लाइफ टाइम के लिए ऐड कर दिया जाएगा और कभी भी आपके जीवन में कहीं पर भी आप स्केल पर जा चुके हैं और आपके सामने कोई भी प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स आ रही है तो आप उस व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर सकते हैं। हमारी पूरी कम्युनिटी आपका जो भी फॉल्ट आ रहा है, जो भी प्रॉब्लम आ रही है, उसमें आपकी मदद करेगी। तो ये भी हमारी तरफ से एक इनिशिएटिव लिया जा रहा है जो कि आपको फ्यूचर में काफी बड़े लेवल पर मदद करेगा। इसके अलावा जिस तरीके से मैंने आपको PLC का ब्रोशर दिखाया है, सेम तरीके से आपको SCADA, VFD, HMI का भी देखने को मिलेगा। आप जब भी हमसे कॉन्टेक्ट करेंगे आपके साथ में ये शेयर किया जाएगा, आप इसको देखकर अच्छे से जान सकते हो कि आप हमसे ट्रेनिंग लेकर क्या क्या चीजें सीखने वाले हो। तो दोस्तों यह थी सारी बातें जो कि मैं आपके साथ में शेयर करना चाहता था। उम्मीद करता हूं आपको सारी बातें क्लियर हो गई होगी। अब बात करते हैं कि अगर आप हमसे जुड़ के चीज सीखना चाहते हैं तो आप कैसे हमसे जुड़ेंगे। तो इसके लिए कुछ भी नहीं, आप डायरेक्ट कॉल कीजिए। फोन नंबर है eight six nine double zero four five triple nine. Phone करने के बाद में डायरेक्ट मैं ही आपसे बात करूंगा। आपके जो भी डाउट्स और कुछ रह गए होंगे तो उन सब चीजों को क्लियर करने के लिए मैं आपका फोन पे इंतजार करूंगा। तो बस आज के इस video में इतना ही, मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए धन्यवाद।